सो हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं, फिर मैं आज आप लोगों के लिए एक और एक Amplifier Board लेके आ चुका हूँ। और दोस्तों ये MV Collection का बनाया हुआ एक ऑडियो सर्किट बोर्ड है। और जिन ऑडियो सर्किट बोर्ड को MV Collection ने बहुत दिन पहले ही बनाया था, आज तक भी इस एम्पलीफायर में बहुत सारे लोगों के मन में इस एम्पलीफायर के बारे में क्वेश्चंस रहता है कि ये हमारा Amplifier Board कितने वाटेज का है और इसमें से हम कितने इंच का और कितने वाट का, कितने ओम्स का स्पीकर चला सकते हैं। तो उन सभी क्वेश्चंस का जवाब मैं इस वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों अगर आप इस बोर्ड को ख़रीदना चाहते हैं या फिर ख़रीद चुके हैं तो ये वीडियो आपके लिए थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेटिव हो सकते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखें ताकि आपको इस Amplifier Board के बारे में काफ़ी जानकारी मिल जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बिना किसी बात किए ही। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देती हूँ, ये हमारा तीस जीरो तीस जो ट्रांसफार्मर होता है हमारा तीस जीरो तीस का, उस टाइम वो वाला ट्रांसफार्मर से चलने वाला एक ऑडियो Amplifier Board है, जिसमें आपको इनबिल्ट पोटेंशियोमीटर के लिए और इनबिल्ट आपको प्रीएम्प देखने को मिलता है। MV Collection का बहुत सारा बोर्ड है जिसमें इस तरह का कोई प्रीएम्प नहीं देखने को मिलता है, तो यहाँ पर उन लोगों ने प्रीएम्प का connection किया था। और यहाँ पर देख सकते हैं इनबिल्ट आपको पावर सप्लाई भी मिल जाएगा। मतलब अगर आप ट्रांसफार्मर यूज़ कर रहे हो तो आपको कोई अलग से सप्लाई देने की ज़रूरत नहीं होगा, सिर्फ आपको ट्रांसफार्मर का connection देना होगा, क्योंकि यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर बना हुआ है और यहाँ पर दो कैपेसिटर भी दिए गए हैं जो कि बहुत ही हाई फाई कैपेसिटर मुझे लग रहा है। और ये कैपेसिटर अस्सी वोल्ट का है और ये तैंतीस सौ फैरेड का है। तो आप देख सकते हैं कैपेसिटर को। तो चलिए दोस्तों इस बोर्ड के वाटेज क्या और इस बोर्ड के प्राइस वगैरह वगैरह सब कुछ के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों ये बोर्ड जो यहाँ पर आपको हज़ार वाट लिखा दिखाई दे रहा है, ये दोस्तों ये हज़ार वाट हमारा इस बोर्ड का वाटेज RMS वाटेज नहीं है, इस बोर्ड का मॉडल नंबर है और इस बोर्ड का नेम है हज़ार वाट। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसको हज़ार वाट समझ के ख़रीद लेते हैं, फिर उन लोगों को समझ में नहीं आता है कि उनमें से कितने वाटेज का और कितने इंच का स्पीकर जोड़े, क्योंकि हज़ार वाट का अगर आप इसमें स्पीकर जोड़ोगे तो आपका स्पीकर को सही तरह से नहीं चला पाएगा, क्योंकि असलियत में ये Amplifier Board हमारा हज़ार वाट का नहीं है, उससे भी बहुत ही ज़्यादा कम वाटेज का Amplifier Board है ये। तो वीडियो को पूरा देखते रहे, आपको समझ में आ, आ जाएगा, मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए दोस्तों, इसको इसका जो प्राइस है उससे ही बात शुरू करते हैं। तो इसका प्राइस लगभग आपको अगर आप ऑनलाइन से परचेस करेंगे तो तेरह सौ रुपया में मिल जाएगा आपको। आ, इंडिया में कहीं से भी आप ख़रीद लो, वहाँ से आपको लगभग तेरह सौ रुपया में मिल जाएगा। और अगर आप MV Collection का जो ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर या फिर ऑफिशियल जो वेबसाइट वगैरह है वहाँ से ख़रीदते हो तो आपको थोड़ा कम प्राइस में मिल सकता है। और दोस्तों यहाँ पर आपको जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसमें इनबिल्ट पावर सप्लाई है और इनबिल्ट प्रीएम्प भी देखने को मिलता है। प्रीएम्प के लिए यहाँ पर यहाँ पर L M three two four N का आई सी लगा हुआ है, जो कि ऑडियो फिल्टर करने के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। और यहाँ पर बहुत सारे कुछ फीचर्स आपको देखने को मिलेगा, जो रेजिस्टेंस वगैरह जिना डायोड और ट्रांजिस्टर वगैरह जो दिए गए हैं इसमें आ, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का दिए गए हैं। और यहाँ पर पोटेंशियोमीटर आप देख सकते हैं, ये आ, उतना अच्छा नहीं है पोटेंशियोमीटर दोस्तों। यहाँ पर हंड्रेड के का तीन पोटेंशियोमीटर यूज़ किए गए हैं, बेस के लिए, ट्रेबल के लिए और वॉल्यूम के लिए, जहाँ पर आपको यहाँ मेंशन किया हुआ है, देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर टू पी आर हमारा मॉसफेट लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। एक P R two S C बावन सौ और एक P R two S A उन्नीस तैंतालीस। तो इस तरह का Amplifier Board में से आपको लगभग 200 वाट पर चैनल आउटपुट मिल सकते हैं, इससे ज़्यादा आउटपुट नहीं मिलेगा दोस्तों। और कई कबार मिल भी सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आरएमएस नहीं मिलेगा। मैक्सिमम आपको इससे ज़्यादा मिल सकते हैं, पर दोस्तों आरएमएस जो है वो 200 वाट से ज़्यादा नहीं मिल सकता है, क्योंकि तीस जीरो तीस का ट्रांसफार्मर का connection इसमें लगता है। और इसको आप पाँच एम्पियर से लेकर दस एम्पियर का जो ट्रांसफार्मर है उससे आप इसको आसानी से आसानी से चला पाएंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर U S seven eight लिखा हुआ है। और ये एक stereo Amplifier Board है जिसमें आपको बहुत ही एक हाई फाई क्वालिटी का हीटसिंक देखने को मिलता है। पर दोस्तों इसमें पीसीबी का क्वालिटी मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, क्योंकि MV Collection का और भी सारा जो बोर्ड होता है उसमें पीसीबी जो है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का, अभी जो बोर्ड आ रहा है उसमें पीसीबी बहुत ही अच्छा क्वालिटी का आ रहा है। तो उसके हिसाब से देखने जाए तो पहले वाला पीसीबी बहुत ही पतला है। तो पीसीबी आपको देखकर ख़रीदना चाहिए, क्योंकि दोस्तों पीसीबी ही है एकमात्र आपका एम्पलीफायर को रिपेयर करते वक्त रिपेयर हो जाता है जल्दी। पीसीबी अगर ख़राब होती है तो आ, हमारा पूरा बोर्ड ही चेंज करवाना पड़ता है। तो देख कर खरीदिए तो ही आपका भलाई है। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसमें से हमारा 200 वाट RMS आउटपुट मिल सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। और बहुत सारे MV Collection का अभी का जो बोर्ड वगैरह है वो आप ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं। और ये एक stereo Amplifier Board है। तो और एक चीज़ आपको बता देती हूँ, प्राइस के हिसाब से अगर हम देखने जाते हैं तो इस बोर्ड, ये जो बोर्ड आपको दिख रहा है ये बोर्ड आप खरीद सकते हैं। वैल्यू फॉर मनी बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। और और एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, जिन जिन लोगों ने इस बोर्ड को ख़रीदा था, बहुत सारे लोग कमेंट वगैरह करते थे कि इस बोर्ड में कुछ प्रॉब्लम है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा, स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा एक Amplifier Board दिख रहा होगा, तो ये वाला बोर्ड आप ख़रीदे तो बेटर है, क्योंकि अभी का जो MV Collection का जो नए नए बोर्ड आ रहा है वो बहुत ही अच्छा है। तो ये वाला बोर्ड आप ख़रीद सकते हैं। इससे आप स्पीकर आठ ओम्स के लोड पर भी बहुत ही अच्छे से चला पाएंगे। पर दोस्तों आपको पावर सप्लाई में थोड़ा चेंजेस लाना पड़ेगा। यहाँ पर चालीस ज़ीरो चालीस यूज़ करेंगे करेंगे तो बहुत ही बेटर साउंड आपको मिल जाएगा। तो देख सकते हैं। और इस बोर्ड का पीसेस के स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको ऑडियो इनपुट करने के लिए एक कनेक्टर दिए जाते हैं, देख सकते हैं आर इन एल लिखा हुआ है, मतलब यहाँ पर हमारा ऑडियो इनपुट होता है। और यहाँ पर आपको बारह पाँच वोल्ट आउटपुट मिल जाता है। अगर आप हीट सिंक के लिए एक फ़ैन लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको बारह वोल्ट के लिए अलग से पिन आउट मिल जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं अठहत्तर पास लगा हुआ है, तो ब्लूटूथ मॉड्यूल वगैरह के लिए ये अठहत्तर पास अलग से दिए गए हैं। तो चलिए दोस्तों बाकी जो कनेक्शंस वगैरह है तो उसको देख लेते हैं। तो बाकी कनेक्शंस के लिए यहाँ पर आप देखेंगे तो रेक्टिफायर ब्रिज बना हुआ है, देख सकते हैं। तो रेक्टिफायर ब्रिज में ये जो लाल दोनों तार आपको दिख रहे हैं, तार को छोड़िए दोस्तों, मैं आपको पिन आउट बता देती हूँ। यहाँ पर एक पिन आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ पर आप सोल्डरिंग करेंगे तो एसी सप्लाई, यहाँ पर भी एसी सप्लाई, और ये जो आपको पिन आउट दिख रहा है ये हमारा ग्राउंड हो जाएगा। मतलब यहाँ पर आप तीस जीरो तीस, मतलब यहाँ पर तीस जीरो तीस का ट्रांसफार्मर लगाएंगे तो यहाँ पर तीस वोल्ट का देना होगा पहले, फिर जीरो, फिर यहाँ पर तीस वोल्ट का connection देना होगा आपको। और यहाँ से हमारा दो तार यहाँ से कुछ इस टाइप से निकल के आ चुका है, तो ये हमारा तो ये हमारा बारह वोल्ट के लिए दिए गए हैं। तो यहाँ पर कुछ लिखा हुआ मेंशन किए गए हैं, आप देख सकते हैं। तो बारह वोल्ट का ज़रूरत अगर आपको है तो यहाँ से आप ले सकते हैं। और चलिए दोस्तों बाकी कनेक्शंस के बारे में देख लेते हैं। तो कनेक्शंस बाकी जो है यहाँ पर एक आपको स्पीकर जोड़ने के लिए एक पॉजिटिव connection मिल जाता है और दूसरा स्पीकर के लिए यहाँ पर पॉजिटिव मिल जाता है। ग्राउंड के लिए दोस्तों यहाँ पर ग्राउंड यहाँ से आप ले सकते हैं या फिर यहाँ से आ, कहीं से भी ग्राउंड आप ले सकते हैं। पर दोस्तों स्पीकर का पॉजिटिव ये स्पीकर का ये वाला हो जाएगा, दूसरा स्पीकर के लिए ये वाला हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से कनेक्शंस होता है। तो कनेक्शंस तो आपको मैंने बता दिया। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर मैं ऑडियो टेस्टिंग करने जाता हूँ तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। तो मैं कोशिश करूँगा अगली वीडियो में मैं आपको इस बोर्ड का म्यूज़िक टेस्ट देने का, और इसमें 200 वाट करके स्पीकर इसमें या फिर सबवूफर चलाकर आपको दिखाऊंगा कि इसका आवाज़ कितने हद तक सही है और कितने ख़राब है आ रहा है, और ज़्यादा से ज़्यादा वॉल्यूम तेज़ करने से ये इसका आवाज़ फट रहा है या नहीं, उसके बारे में भी आपको जानकारी देने की मैं कोशिश करूंगा। इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस तरह ELECTRONICS रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।